नमस्कार दोस्तों, आज हम Syphilis के बारे में चर्चा करेंगे। Syphilis एक एसटीडी है, यानी एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है। ये कैसे होता है और इसका डायग्नोसिस कैसे होता है और इसका इलाज के बारे में हम डिटेल्स में इसमें आपको बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं टॉपिक। Syphilis एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है, ये एक इन्फेक्शियस डिजीज है, यानी एक बैक्टीरिया होता है जिसको नाम, जिसका नाम है ट्रिपानोमा पैलिडम। ये बैक्टीरिया की वजह से ये Syphilis का बीमारी होता है। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज यानी यौन रोग है, यानी एक सेक्सुअली एक्टिव इंसान से दूसरा सेक्सुअली एक्टिव इंसान को ये ट्रांसफर होता है। किसे? थ्रू सेक्सुअल रूट्स, यानी कब सेक्स करने के टाइम ये चले जाता है। तो ये Syphilis का बहुत सारे स्टेजेस है। फर्स्ट स्टेज यानी इसको प्राइमरी स्टेज बोलते हैं, और एक होता है सेकेंडरी स्टेज, और एक होता है लैटेंट स्टेज, और एक होता है टर्शियरी स्टेज। तो इस वीडियो में हम एक एक स्टेज के बारे में आपको डिटेल्स में बताएंगे। तो चलिए फर्स्ट जानते हैं प्राइमरी स्टेज क्या होता है। इसमें क्या होता है, जब कोई इन्फेक्टेड पर्सन यानी जिसका Syphilis है, अगर उसका कांटेक्ट में और कोई नॉर्मल इंसान आता है तो उसका अगर लड़का है तो उसका लिंग में यानी penis में एक छोटा सा घाव होता है। तो ये जो घाव होता है नॉर्मली पेनलेस होता है, यानी वहाँ पे कोई पेन नहीं होता है, वहाँ पे दबाने से उस चीज़ को थोड़ा हार्ड लगता है, इसको सैंकर बोलते हैं। ये जो सैंकर है नॉर्मली बीस इक्कीस दिन के बाद ही होता है। आज अगर किसी से आप इन्फेक्शन का कांटेक्ट में आए, सपोज आप किसी के पास सेक्स करने चले गए जिसका ये Syphilis है, तो तुरंत अगले दिन आपका ये सैंकर नहीं आता है। नॉर्मली पंद्रह बीस दिन के बाद, यानी कभी-कभी इक्कीस दिन, थ्री वीक्स बोलते हैं, तीन हफ्ते के बाद आपका अगर लड़का है तो penis में वहाँ पे ये सैंकर देखने को मिलता है। अगर लड़की है तो उनका वजाइना या सर्विक्स में वहाँ पे ये छोटा वाला घाव देखने को मिलता है। और ये जो घाव है आपको जैसे बोला पेनलेस है, इसीलिए कभी कभार लड़कियों में पता नहीं चलता है कि घाव हुआ है या नहीं हुआ है, लेकिन लड़कों में ये बाहर से देखने को पता चलता है कि छोटा सा घाव हुआ है। तो उस टाइम में अगर कोई नॉर्मल एंटीबायोटिक खा लेता है ये ठीक हो जाता है, अगर नहीं खाता है तो ये सेकेंडरी स्टेज में चले जाता है। और इस प्राइमरी स्टेज में लिम्फेडेनोपैथी होता है, यानी आपका जो penis के साइड में इंग्विनल लिम्फ नोड होता है, छोटा-छोटा जो लिम्फ ग्लैंड होता है वो गिल्टी जैसा थोड़ा-थोड़ा फूल जाता है, लेकिन ये भी पेनलेस रहता है, यानी दबाने से पेन नहीं होता है, नॉन टेंडर रहता है। ये जो सैंकर का size point three centimetre to two, two centimetre तक साइज होता है, यानी छोटा साइज का होता है। तो चलिए जानते हैं सेकेंडरी स्टेज के बारे में। तो प्राइमरी जो सैंकर होता है ये Treatment के साथ तो रिजल्व हो जाता है, कभी कभार बिना Treatment के भी ये जो घाव है अपने आप ठीक हो जाता है। तो इसका छह हफ्ते के बाद आपका सेकेंडरी स्टेज शुरू होता है। तो ये सेकेंडरी स्टेज क्यों होता है? सेकेंडरी स्टेज में क्या होता है, आपका जो बैक्टीरिया है ट्रिपोनेमा पैलिडम, वहां से यानी प्राइमरी शैंकर जहां पे ये ट्रिपोनेमा पैलिडम बैक्टीरिया रहता है वहां से स्प्रेड हो जाता है, ब्लड के थ्रू दूसरा जगह में पहुंचने लगता है, तब ये सेकेंडरी स्टेज शुरू होता है। तो सेकेंडरी स्टेज में क्या होता है, पूरा बॉडी में लाल कलर का दाना दाना रैशेस होता है, कभी कभी वहां पे पापड़ी निकलता है यानी स्केल निकलने लगता है। पिट्रियासिस रोजिया बोल के एक बीमारी होता है जिसका हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, तो वैसा वाला बहुत सारा बॉडी में रैशेस देखने को मिल सकता है। इसके साथ साथ कभी-कभी थोड़ा बहुत फेरेंजाइटिस यानी गले में दर्द होता है, बॉडी में पेन होता है और आपका जो लिम्फेडेनोपैथी भी होता है यानी बॉडी में छोटा-छोटा लिम्फ ग्लैंड जो होता है वो भी थोड़ा फूल जाता है। ये नॉर्मली जो सेकेंडरी स्टेज होता है ये पंद्रह दिन से ढाई महीना तक रह सकता है। ये इसमें आपका लीवर और स्प्लीन इसमें बड़ा हो सकता है, इसको हेपाटोस्प्लेनोमेगाली बोलते हैं। और, और एक टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक्स होता है जिसको बोलते हैं कॉन्डाइलोमा लाटा। इसमें क्या होता है, जिसका Syphilis होता है उसका एनल रीजन में छोटा-छोटा what like स्ट्रक्चर रहता है यानी रैशेस रहता है, दाना दाना रहता है, जिसे आप फोटो में देख रहे हैं। इसको बोलता है कॉन्डाइलोमा लाटा। ये मोइस्ट रहता है यानी भीगा हुआ रहता है और ये बहुत इन्फेक्शियस रहता है, इसको हाथ लगाने से, टच करने से भी इससे आपका इन्फेक्शन हो सकता है। और एक होता है आपका टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, हाथ यानी पाम एंड सोल से, जैसे फोटो में देख रहे हैं आप, हाथ से चमड़ा निकलने लगता है। जैसे कभी-कभी कोई डॉक्टर इसको कंफ्यूज होते हैं कि हाथ शायद एक्जिमा हो गया है, ड्राई एक्जिमा, जिसको हाइपर केराटोटिक एक्जिमा बोलते हैं, नहीं तो पाम प्लांटर सोरियासिस बोलते हैं, इसके साथ भी कंफ्यूजन हो सकता है। तो इसीलिए माइंड में रखना जरूरी है, अगर किसी का हाथ पैर में ऐसे चमड़ा निकलता है इसको Syphilis होने का चांसेस भी रहता है, इसलिए वीडीआरएल टेस्ट करने के लिए दिया जाता है। और एक होता है मथ इटन एलोपेशिया, जैसे आप फोटो में देख रहे हैं ना, ऐसे बॉडी से यानी उसका स्काल्प से, नहीं तो कहीं बड़ी से, नहीं तो आपका बियर्ड से आपका छोटा छोटा पैची हेयर लॉस हो जाता है, जैसे एलोपेशिया एरियाटा होता है, इसका हम भी एक वीडियो बनाए, आप देख सकते हैं। तो वैसे आपका जैसे लगेगा कीड़ा खा लिया है, मथ इटन इसका मतलब है, तो आपका ऐसे एलोपेशिया भी देखने को मिलता है। और सेकेंडरी Syphilis में आपके ओरल अल्सर, मुंह के अंदर भी घाव देखने को कभी कभी मिलता है जो लोग ओरल सेक्स करते हैं। और ये जब सेकेंडरी Syphilis के टाइम अगर कोई Treatment नहीं लेता है तो ये लाटेंट Syphilis में चले जाता है, नहीं तो टर्शियरी Syphilis में चले जाता है। लाटेंट यानी इस कंडीशन में पेशेंट का कोई सिम्टम्स नहीं रहता है, सारे जो सिम्टम्स है बॉडी का जितना भी हमने साइंस बताया, सिम्टम्स बताया, वो धीरे धीरे ठीक हो जाता है और पेशेंट लगता है कि हेल्दी है। लेकिन अगर उसका ब्लड टेस्ट किया जाता है तो उसमें ये पॉजिटिव आता है। Syphilis का जो दो टेस्ट होता है, वीडीआरएल और, और एक होता है आरपीआर और एक होता है आपका टीपीएचए, ये सब टेस्ट में उसका पॉजिटिव आता है। तो लास्ट स्टेज क्या होता है, इसको बोलते हैं टर्शियरी Syphilis. ये टर्शियरी Syphilis बहुत ही डेंजरस है। इसमें क्या होता है, आपका हार्ट अफेक्ट हो सकता है, आपका हार्ट बड़ा हो सकता है, लीवर अफेक्ट हो सकता है, वहां पे गुमाज होता है, गुमाज आपको जानने की जरूरत नहीं है। और होता है न्यूरोसिफिलिस, यानी ब्रेन को भी अफेक्ट करता है और इंसान पागल जैसा बिहेव भी कर सकता है, इसको न्यूरोसिफिलिस बोलते हैं। तो ये टर्शियरी Syphilis में आपका न्यूरोसिफिलिस, कार्डियोसिफिलिस ये सब हो सकता है। ये बहुत ही डेंजरस और सीरियस प्रॉब्लम है।
तो ये तो हो गया आपका क्लिनिकल फीचर के बारे में, आपका Syphilis का स्टेजेस के बारे में। तो चलिए जानते हैं डायग्नोसिस कैसे करते हैं Syphilis अगर किसको है तो। तो पहले जब पेशेंट आता है डॉक्टर के पास, skin के डॉक्टर पास, तो हिस्ट्री से पता चलता है अगर कोई रिसेंट उसका कोई कॉन्टैक्ट हिस्ट्री यानी किसी के साथ उसने सेक्स किया है बिना प्रोटेक्शन के, बिना प्रोटेक्शन के, तो उस केसेस में ये कितना दिन के बाद उसका रैश निकला है, इसको देख के डॉक्टर अपने माइंड में आपका ये डाउट कर सकते हैं कि इसको Syphilis हुआ है। तो उस केसेस में डॉक्टर टेस्ट करने के लिए देते हैं, ब्लड का टेस्ट होता है जिसको बोलते हैं VDRL test. VDRL test reactive non reactive दो रिजल्ट आता है। अगर रिएक्टिव रहता है तो उसका टाइटर, ये टाइटर देखा जाता है कि कितना सीरियस है, तो उसका titre one is to two, one is to four, ऐसे वन is to eight ratio में मापा जाता है। और आरपीआर टेस्ट होता है, आरपीआर यानी रैपिड प्लाज्मा रेजिन टेस्ट, और एक होता है टीपीएचए, और एक होता है टीपीएचए टेस्ट, और होता है एफटीए एबीएस। तो ये सब एडवांस टेस्ट है, ये डॉक्टर पास जाने के बाद वो लिखते हैं। तो ये सब टेस्ट के बाद पता चलता है आपका Syphilis है या नहीं। तो चलिए लास्ट में जानते हैं इसका Treatment के बारे में। Treatment कैसे होता है? जब कोई प्राइमरी स्टेज में आता है तो इसका जो Treatment है, मेडिसिन जो एक ही सबसे इफेक्टिव ड्रग होता है वो होता है बेंजाथाइन पेनिसिलिन। ये 2.4 मिलियन यूनिट डीप इंट्रामस्कुलर यानी आपका पीछे में ग्लूटियस जो मसल होता है बटक में डीप इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन दिया जाता है। एक ही इंजेक्शन से आपका Syphilis ठीक हो सकता है। ये जो बेंजाथाइन पेनिसिलिन दिया जाता है हमेशा skin टेस्ट करने के बाद ही दिया जाता है, क्योंकि ये पेनिसिलिन से अनाफाइलिसिस जो एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है, ये बहुत सीवियर टाइप का रिएक्शन होता है जिसमें इंसान का जान भी जा सकता है। इसीलिए हमेशा एक अच्छा सेटअप में जाके इंजेक्शन दीजिए और ये skin टेस्ट करने के बाद ही इसको दीजिए। अगर कोई लेट में जाके डॉक्टर के पास पहुंचता है यानी सेकेंडरी स्टेज में जाके पहुंचता है तो उस केसेस में ये सेम दवाई दिया जाता है, लेकिन इसका जो डोज है हफ्ते में एक बार यानी तीन हफ्ते का इसको दिया जाता है, तीन डोज दिया जाता है, इसके बाद वो ठीक हो जाता है। और अगर किसी का पेनिसिलिन से एलर्जी होता है, अगर वो बेंजाथाइन पेनिसिलिन नहीं ले सकता है तो इसका अल्टरनेटिव जो आता है डॉक्सीसाइक्लिन, नहीं तो टेट्रासाइक्लिन नामक जो एंटीबायोटिक, ओरल एंटीबायोटिक खाने वाला दवाई होता है उसको दिया जाता है। Treatment काम हुआ कि नहीं कैसे पता चलेगा? क्योंकि जैसे हमने बोला प्राइमरी Syphilis तो अपने आप कुछ दिन के बाद ठीक हो जाता है, बाहर में पता नहीं चलता है। सेकेंडरी Syphilis में भी रैशेस भी कुछ दिन बाद ठीक हो सकता है और लैटेंट Syphilis में भी आपको symptoms नहीं रहता है, तो पता कैसे चलेगा Syphilis ठीक हुआ कि नहीं? इसमें फॉलिंग टाइटर देखा जाता है, यानी ये इंजेक्शन देने के बाद आपका तीन महीने के बाद आपका डॉक्टर आपको दोबारा टेस्ट करने के लिए देंगे और आपका जो आरपीआर और वीडीएल जो लेवल रहता है, जो टाइटर रहता है, उसको मेजरमेंट किया जाता है। ये अगर कम हो रहा है तो यानी आपका Treatment ठीक चल रहा है, सही चल रहा है और, और आपका Treatment से रिकवरी हो रहा है।
उम्मीद है आपको आज एक नया टॉपिक सीखने को मिला है और आपको ये टॉपिक अच्छा लगा है। अगर आपको ऐसे टॉपिक अच्छा लगता है तो मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर किसी का ऐसे एसटीडी है यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है तो आप इसको दूसरे के साथ शेयर करिए। मेरे चैनल में और भी एसटीडी के बारे में हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, जैसे कि जेनिटल हर्पिस के बारे में बनाया है, आपका जेनिटल वार्ट्स के बारे में बना है, तो ये भी आप देख सकते हैं। आपको अगर कोई दूसरा टॉपिक के बारे में जानना है तो आप मेरे यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, हम इसके ऊपर नया वीडियो बनाएंगे। फिर मिलेंगे कोई दूसरा टॉपिक के साथ। अभी विदा लेते हैं। नमस्कार, जय हिंद।